जन जातिया गव्राव दिवस मना रहा है आजादी के बाद देश में पहली बार इतने बड़े पहमाने पर पूरे देश के जन जातिय समाज की कला संस्कृति स्वतंत्रता अंदोलन और राष्ट निर्मान में उनके योगदान को गव्रव के साथ याद किया जा रहा है उन्हें उन्हें सम्मान दिया जा रहा है आजादी के अमरत महोसव मैं इस नए संकल्प के लिए मैं पूरे देश को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं आज यहां मद्दप्रदेश के जनजातिय समाज का आभार भी व्यक्त करता हूँ बिने अनेक वर्षों में निरंतर हमें आपका असने आपका विश्वास मिला है इसने हर पल और मजबुत होता जा रहा है आपका यही प्यार हमें आपकी सेवा के लिए दिन रात एक करने के लिए प्रेणा देता है उर्जा देता है साथियों इसी सेवा भाव से ही आज आदिवासी समाज के लिए सिवराज जी की सरकार ने कई बड़ी योजनाओं का शुबारम किया है और आज जब कारकम के प्रारम में मेरे आदिवासी जनजातिय समू के सभी लोग अलग-अलग मंच पर गीत के साथ धून के साथ अपनी भावनाएं प्रगट कर रहे थे मैंने प्रयास किया उन गीतों को समझने के लिए क्योंकि मेरा यह अनुभव रहा है कि जीवन का एक महत्वपन कालखन मैंने आदिवासी के बीच में बिताया है और मैंने देखा है कि उनकी हर बात में कोई ने कोई तत्वग्यान होता है परपज अफ लाइफ आदिवासी अपने नाजगान में अपने गीतों में अपनी परंपराओं में बख्खुभी प्रस्तूत करते हैं और इसलिए आज के इस गीत के प्रती मेरा ध्यान जाना बहुत स्वाबाविक था और मैंने जब गीत के शब्दों को बारी किसे देखा तो मैं गीत को तो नहीं दोरा रहा हूँ लेकिन आपने जो कहा शायद देख धर के लोगों को आपका एक एक शब्द जीवन जीने का कारण जीवन जीने का इरादा जीवन जीने के हेतों बख्खुभी प्रस्तूत करता है आपने अपने नुर्त्य के द्वारा अपने गीत के द्वारा आज प्रस्तूत किया शरीर चार दीनों का है अन्त में मिट्टी में मिल जाएगा खाना पीना खुब किया बगवान का नाम भुलाया देखिए या अदिवासी हमें क्या कह रहे हैं जी सच मुझ में बे सिक्षी था कि हमें अभी सिक्रा बाकी है आगे कहते हैं मोज मस्ती में उमर बिता दी जीवन सफल नहीं किया अपने जीवन में लड़ाई जगडा खूप किया गर में उत्पाद भी खूप किया जब अंत समय आया तो मन में पच्छताना विर्त है धर्ती खेत खलियान किसी के नहीं है देखिया आदिवासी मुझे क्या समझा रहा है धर्ती खेत खलियान किसी के नहीं है अपने मन में गुमान करना विर्त है ये धन दौलत कोई काम के नहीं है इसे यहीं छोड़के जाना है आप देखिये इस संगीत में इस नुरुत्य में जो शब्द कहे गए है जीवन का उत्तम तत्वग्यान जंगलों में जिंदे की गुजारने वाले मेरे आदिवासी भाई बहनों ने आत्म साथ किया हो इस से बड़ी किसी देश की ताकत क्या हो सकती है इस से बड़ी इसी देश की विरासत क्या हो सकती है इससे बड़ी देश की पूंजी क्या हो सकती है साथियों इसी सेवा भाव से ही आज आदिवासी समाज के लिए सिवराज जी की सरकार ने कई बड़ी योजनाओं का शुबारम किया है राशम आपके ग्राम योजना हो या फिर मध्यपदेश सिकल सेल मिशन हो ये दोनों कारकम आदिवासी समाज में स्वास्त और पोशन को बहतर बनाने में अहें भूमी का नभाएंगे मुझे इसका भी संतोध है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना के तहट मुप्त रासन मिलने से कोरोना कान में गरीब आदिवासी परिवारों को इतनी बड़ी मदद मिली अब जब गाओं में आपके घर के पास सस्ता रासन पहुँचेगा तो आपका समय भी बचेगा और अतिरीत खर्च से भी मुक्ती मिलेगी आउश्मान भारती होजना से पहले ही अनेक बिमारियों का मुप्त राच आदिवासी समाज को मिल रहा है देश के गरीबों को मिल रहा है मुझे खुसी है कि मदद देश में जनजातिय परिवारों में तेजी से मुप्त टीका करण भी हो रहा है दुनिया के पड़े लिखे देशों में भी टीका करण को लेकर के सवालिया निशान लगाने की खबरे आती है लेकिन मेरा आदिवासी भाई बहन टीका करण के महत्व को समझता भी है स्विकारता भी है और देश को बचाने में अपनी भूमी का अदा कर रहा है इसे झाल